यह दोस्तों आज की इस वीडियो में हम जानेंगे Asian Pants Company का थोड़ा सा इंट्रोडक्षन Asian Pants Company का डीलर्शिप आप कैसे ले सकते हो इंवेस्टमेंट कितना लगेगा डॉकॉमेंट्स कौन कौन से लगते हैं कॉन्टेक्ट कैसे करोगे कम्पनी से सारे डिटेल स्टेप बाई स्टेप जानेंगे दोस्तो वीडियो को पूरा लास तक जरूर देखिएगा तो दोस्तो एशियन पेंट्स कंपनी एक मल्टी नेशनल पेंट्स कंपनी है या एक केमिकल इंडस्ट्री है जो केमिकल्स डेकोरेटी पेंट्स इंडस्ट्रियल फिंसिंग प्रोड़क्ट आधी बनाती है इसकी अस्थापना एक फर्वरी 1942 में चंपक लाल चोक से चेमन लाल चोक सी शूर कांदानी और अरविंद वाकिल ने की थी इसका हैटकॉर्टर यानि की मुख्याल है मुंबई महराष्टा में है दोस्तों इनके चेयर्मेन की बात करें तो इनके चेयर्मेन अश्विंदानी ह हैं इनके वाइस चेयर्मेन मनिश चोक सी हैं इनके सी ओ यानि चीफ एक्जेक्यूटिव ऑफिशर मिस्टर अमिस सिंगल है और इनके नौन एक्जेक्यूटिव डिरेक्टर अब है वाकिल है अब एशियन बेंट की डिलर्शिप आप कैसे लोगे तो लगबग लगबग सार अब की मन में सवाल आएगा कि पर इच्यान परेंट की डीलर्सिप लेने के लिए आवेदन कैसे करें तो मैं पहले ही बता देता हूं इसके लिए कोई ओनलाइन आवेदन नहीं होता है दोस्तों इसके लिए आपको contact करना पड़ेगा अपने area sales officer से अब area sales officer से contact कैसे करोगे सबसे पहले customer care number जो आपके screen पर दिखाए दे रहा है इस पर call करोगे वहाँ आपसे बता देगा कि भाई आपके area sales manager ये है या आपसे contact करेंगे या फिर आपको उनका contact number दे देगा area sales manager का आपके area के तो आप उनको call करके area sales manager को area sales officer को call करके बताओ कि भाई हम यहाँ पर हमारी location है हम dealership लेना चाहते हैं तो area sales manager जो होगा area sales officer जो होगा वहाँ का आपकी area का वह आप कहां visit करेगा वह बताएगा कि कब आएगा वह सारी चीजे आप पूछ लो तो आपके आएगा फिर आपको कुछ चीजे चेक करेगा भाई अब वह dealership देगा तो ऐसे डारेक्ट नहीं होता न अब वह आपके हाँ आएगा चेक करेगा कि भाई आपको experience कितना इस period में stop location ठीक है कि नहीं documents आपके लगेंगे तो documents में बताएगा कि GST नंबर मस्ट है वैसे भी किसी भी कंपनी का डिलर्सिप लेते हो बाई GST नंबर तो मस्ट है तो आपके पास GST नंबर होना चाहिए और ID proof में आपके पास आधार card, pen card, autor ID card होना चाहिए address proof में आपके पास रासन card और electricity bill होना चाहिए और एक current account भी होना चाहिए आपको Asian print company का dealership लेने के लिए तो ये सारी चीज़ें आपके पास होनी चाहिए अब हम जान लेते हैं area मतलब आपके पास कितना area होना चाहिए आपको एक shop रखना होगा तो shop के लिए भाई 200 से 500 square feet का area होना चाहिए 200 से 500 square feet का area must है आपके पास minimum 200 से 500 square feet का area shop के लिए होना चाहिए कि आपके पास कितना area है फिर हम बता देंगे कि आपको Asian print company के लिए और कितना area की requirement होगी या फिर उतने area में काम चल जाएगा सारी चीजे मैं step by step बता दूँगा comment कर देना दोस्तों अब हम जान लेते हैं investment के बारे में तो investment के बारे में जान लेते हैं क्योंकि हमने तो documents के बारे में जान लिया area के बारे में जान लिया कितना area requirement होगा अब हम जान लेते हैं investment के बारे में तो company को आपको initial stock के तौर पे मतलब आपको जो initial stock जो भी सुरुवाती जो भी समान है आपके दुकान में रखना होगा तो उसके लिए साड़े तीन से साड़े पाँच लाग रुपए आपको देना पड़ेगा लगवग लगवग सारी GST इसमें इंग्लूड रहेगी तो इतने आपकी इनिशियल स्टॉक है अब आपको कलर मिक्सिंग मसीन लेना होगा जो बर्जर पेंट कमपनी में थोड़ा सस्ता था यहाँ पे आपको डेड़ से दो लाग रुपए मशीन के लिए देने पड़ेंगे मशीन की वेराइटी भी है कॉल्टी भी है इसलिए आपसे पैसे लिए जा रहे इतना तो मशीन आपको कई तरह के दिखाए जाएंगे आटोमेटिक, सेमी आटोमेटिक, मैनुवल कई तरह की मशीने दिखाए जाएंगे यहाँ पे भी जारियो, शेकर बगएरा मिलेगा सब कुछ इसलिए इन के बारे में नहीं बता रहा हूँ, बस बता दे रहा हूं कया क्या प्रोसेस होता है तो अब आपके पास जो सौप इंटीरियर अगर आपका डिडी है मतलब आपके पास खुद की स्वऺ है तो रेंट से भी छुट्टी फिल बिल सकती है आपके यहां पैसे बस सकते हैं, अगर आपका swap interior पहले से है, counter पहले से है, रैक पहले से लगा है, तो यहां भी एक से डिल लाख को पहले सकते हैं, अगर आपके पास computer system है, तो यहां भी आपके 40-50 जार यहां पे भी बस जाएंगे, तो यह process हो गया, documents वगयरा का, investment वगयरा का अब हम जान लेते margin के बारे में, क्योंकि काफी लोग पूछते रहते, Asian paint company की margin कितनी होती है, अब Asian paint company की profit margin की बात करें, तो इसके अंदर सभी product पर अलग-अलग profit margin दिया जाता है, क्योंकि company बहुत से प्रकार के product बनाती है, तो सभी के उपर अलग-अलग profit margin देती है, और profit margin margin के बारे में, जब dealership दी जाती है, उस time पे information सारी आपको बता दी जाती है, अब profit margin दो तरीके से आपको दिया जाता है, एक CD cash discount की रूप में मिलता है, एक RTVT discount की रूप में मिलता है, दो तरीके की discount होती है, इसके बारे में भी हो detail में आएगा area sales officer जो होगा, वो आपके area sales officer बता देंगे सारी detail step by step, इसमें चिंता करने की ज़रूद नहीं, direct contact करो, अगर Asian print की dealership लेना चाते हो, और भी process है, मैं बता दूँगा, comment करके पूछ सकते हो, आप की, मतलब direct contact ना करके, और कौन-कौन सा process है, dealership लेने का, जिससे आप dealership ले सकते हो, तो उस पे भी मैं detail में व हुआ हुआ